हेलो दोस्तों, आप सभी का अपना YouTube चैनल PALAMU CLASSES में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज चलिए हम लोग आज साइंस के मोस्ट इम्पोर्टेंट QUESTION के बारे में बात करेंगे। जैसे में कि आपके पास सवाल है, जब किसी झील की तली से उठकर वायु का बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार, उसका आकार कैसा हो जाएगा। देखिए इस ऑप्शन, चार ऑप्शन में से आपका ए, एक आंसर बताना है। इसका आंसर क्या होगा जो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और वीडियो को लास्ट तक देखें तभी पूरा समझ में आएगा। और दस मोस्ट इम्पोर्टेंट QUESTION हैं। चलिए शायद आप बता दिए होंगे, अब हम बता रहे हैं, आप अपना आंसर मिलाइए। आपके पास इसका आंसर ए हो गया। देखिए अब अगला सवाल रहा आपके पास, वायुमंडल में बादलों के तैरने का आकार है उनका काम, उनका काम क्या है। देखिए आपके पास चार ऑप्शन है, आपके पास चार ऑप्शन है। इस चार ऑप्शन में से आप बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए शायद आप बता दिए होंगे इस चार ऑप्शन में से। चलिए अब हम बता रहे हैं कि इसका आंसर आपका हो गया डी। देखिए अगला सवाल रहा अब आपके पास, जब कोई बाह्यतम बल न लगा हो तब द्रव की एक छोटी बूंद की आकृति निर्धारित होती है। देखिए इसका आंसर क्या होगा। चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है, वो आंसर क्या है जो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए शायद आप बता दिए होंगे इसका आंसर। चलिए अब हम बता रहे हैं इसका आंसर आपके पास हो गया ए। चलिए अब अगला सवाल रहा आपके पास। देखिए आपके पास अगला सवाल आ गया, किसी वस्तु का भार अधिकतम होगा, किसी वस्तु का भार अधिकतम होगा। देखिए इसमें ऑप्शन है, इस ऑप्शन को आप देखिए, इसमें से आंसर बताइए इसका कौन सा आंसर होगा। और प्लीज देखिए ऊपर में कुछ सुझाव दिया हुआ है, वो सुझाव को आप पढ़ लें। चलिए इसका आंसर क्या होगा अब हम लोग देखेंगे कि इसका आंसर क्या है। चलिए शायद आप बता दिए होंगे, अब हम बता रहे हैं इसका आंसर हो गया डी। चलिए अब अगला सवाल रहा आपके पास, घड़ी में चाबी देने का उद्देश्य है उनमें ऊर्जा का भंडार करना। यह ऊर्जा होती है, जो घड़ी में चाबी देता है वो किस लिए देता है, ये कौन से साइंस के कौन नियम से है। देखिए इसका आंसर क्या होगा जो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और वीडियो को लास्ट तक देखें।
चलिए शायद आप बता दिए होंगे इसका आंसर। चलिए अब हम बता रहे हैं इसका आंसर क्या होगा। देखिए आपके पास हो गया इसका आंसर सी। चलिए अब अगला सवाल रहा आपके पास, प्रकाश तंतु जिस सिद्धांत पर काम करता है वह है, वह क्या है? देखिए आपके पास ऑप्शन रहा, इस ऑप्शन में से आप बताएं कि प्रकाश तंतु काम करता है वह क्या है। देखिए आपके पास ऑप्शन है, इस ऑप्शन में से सही आंसर बताएं। देखिए शायद आप बता दिए होंगे। चलिए अब हम बता रहे हैं इसका आंसर क्या होगा। चलिए इसका आंसर हो गया ए। अगला सवाल रहा आपके पास, स्त्रियों तथा बच्चों की आवाज़ तीखी होती है, इसका कारण है, इसका कारण क्या है कि बच्चों और स्त्रियों को ही आवाज़ तीखी होता है। देखिए इसका आंसर क्या होगा। चलिए शायद आप बता दिए होंगे। अब इसका आंसर हम बता रहे हैं, इसका आंसर क्या होगा। देखिए इसका आंसर ए हो गया, आप मिला लीजिए। देखिए अगला सवाल रहा आपके पास, सितार तथा वीणा द्वारा बजाए गए समान स्वर किस गुण में भिन्न होती है? किस गुण में भिन्न होती है? देखिए QUESTION यहाँ पे है और ऑप्शन आपका यहाँ आ गया। देखिए इसमें ऑप्शन में क्या होगा। देखिए इसी ऑप्शन से आपको आंसर बताना है। देखिए शायद आप बता दिए होंगे आंसर। चलिए अब मिला लीजिए इस आपका कौन सा है और सही है या गलत। देखिए आपका आंसर हो गया बी। चलिए अब अगला सवाल रहा आपके पास, प्रोफेसर रमन के जिस कार्य के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था उनका संबंध है, उनका संबंध किससे है, किसमें उनका नोबेल पुरस्कार मिला था? देखिए शायद आप जान रहे होंगे तो आप बताएं, अन्यथा नहीं जान रहे हैं तो देखिए अब हम बता रहे हैं इसका आंसर क्या होगा। चलिए इसका आंसर आपका हो गया बी। चलिए अब अगला सवाल रहा आपके पास, किसी प्रतिध्वनि को सुनने के लिए मूल आवाज़ और प्रतिध्वनि के बीच का समय अंतराल क्या होगा? प्रतिध्वनि के बीच का समय अंतराल क्या होगा? दोनों में कंपैरिजन किया गया है, उसका समय अंतराल क्या होगा जो आप बताएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आज के लिए लास्ट सवाल है। चलिए शायद आप बता दिए होंगे इसका आंसर क्या होगा से। अब हम बता रहे हैं इसका आंसर आपका हो गया सी। देखिए शायद आपका सही हो सके आंसर। चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करें और दोस्तों के पास शेयर करें अच्छा लगे तो। प्लीज़ thank you.